उन्नीस सौ नवासी बैच के ips alok raj bihar के DGP का पदभार संभाल रहे हैं। पुलिस मुख्यालय में उन्होंने पदभार संभाला है। इस दौरान r s bhatti भी मौजूद रहे। alok raj ने कहा कि बिहार के लोगों के लिए पुलिस मुख्यालय, DGP का ऑफिस हमेशा खुला है। आम जनता से सहयोग पाने की कोशिश होगी। बता दें कि alok raj कड़क अफसर के रूप में जाने जाते हैं। 2 जनवरी 2023 से वो विजिलेंस में कार्यरत थे और इससे पहले फरवरी 2019 से जनवरी 2023 तक ट्रेनिंग डीजी रहे हैं। बिहार होमगार्ड में भी आईजी के रूप में सेवा दे चुके हैं। सीआरपीएफ में आईजी के तौर पर काम किया है। झारखंड में नक्सलियों के खिलाफ चलाए गए ऑपरेशन में अहम भूमिका निभाई। alok raj कला के प्रेमी भी माने जाते हैं। कई मंच पर उन्हें गीत गाते भी देखा गया है। इधर r s bhatti को विदाई दी गई। पटना के मिथिलेश स्टेडियम में विदाई परेड समारोह का आयोजन किया गया। अपने विदाई भाषण में r s bhatti ने बिहार पुलिस की सराहना की। कहा कि बिहार पुलिस में कोई कमी नहीं, सही प्रशिक्षण की जरूरत है। केंद्र में जा रहा हूं, लेकिन बिहार पुलिस के लिए मेरे दरवाजे हमेशा खुले रहेंगे। बता दें कि r s bhatti केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जा रहे हैं। उन्हें सीआईएसएफ की कमान मिली है।
अपराध की रोकथाम, दूसरा है डिटेक्शन ऑफ क्राइम अर्थात अपराध का उद्भेदन, और तीसरा है स्पीडी ट्रायल के माध्यम से अपराधियों को माननीय न्यायालय से सजा दिलाना। इन तीनों बिंदुओं पर काम करना है और आम जनता का विश्वास जीतना है। बिहार की पुलिस, डीजी का ऑफिस, डीजी का कक्ष आम जनता के लिए खुला है।
छह मूल मंत्र भी आपने सर अपने सहयोगी पुलिसकर्मियों के लिए दिए हैं।
छह मूल मंत्र मैंने कहा है, समय अर्थात रिस्पॉन्स टाइम कम से कम हो, सार्थक अर्थात सार्थक कार्रवाई हो, सत्यनिष्ठ अर्थात ईमानदारी से काम हो, शक्ति अर्थात सशक्तिकरण पुलिस का, और स्पीडी ट्रायल और संवेदनशीलता।
धन्यवाद सर। तो, अ, बिहार के नए डीजी थे, DGP थे और इन्होंने साफ तौर पर।
पुलिस, अ, में कोई कमी नहीं है। सही प्रशिक्षण, सही दिशा, सही लीडरशिप तो ये और आगे बढ़ेगी, ऐसा मुझे विश्वास है। और बिहार आगे बढ़ रहा है, बिहार पुलिस भी आगे बढ़ेगी, लोगों की सेवा में रहेगी, न्याय के लिए खड़ी रहेगी। और आप अपने आप को एक न्याय के रक्षक के रूप में देखना शुरू कीजिए। अपने आचरण, व्यवहार, अपने काम, हर चीज़ में वो दिखना चाहिए कि आप न्याय के रक्षक हैं।
अगर वहीं थाने से ये ये सोच और इस व्यवहार से काम शुरू हो तो पूरा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसका सारा काम आसान हो जाता है। कमज़ोर का हाथ पकड़िए और उसके सहारा बनिए, यही सब सोच से हम काम कर रहे हैं। निश्चित बहुत से काम बाकी हैं, उस दिशा में काम होंगे।
तो बिहार पुलिस के कार्यों की जाते जाते r s bhatti ने खूब सराहना की। केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जा रहे हैं r s bhatti, लेकिन उन्होंने साफ कहा कि बिहार पुलिस में कोई कमी नहीं है, थोड़ा सा और प्रशिक्षण और उनके कार्यकुशलता में और सुधार देखने को मिल सकता है।